कभी भी आपको ये सारे सिम्टम्स एक साथ महसूस हो, जैसे कि बार बार पेशाब आना या फिर पेशाब करते टाइम में जलन महसूस होना, पेशाब नहीं भी कर रहे हैं तो जब आप दबाते हैं यहाँ पे पीछे में रिब्स के नीचे तो आपको दर्द महसूस होता है, या फिर जब आप पेशाब करते हैं तो दर्द आपको महसूस होता है, मेडिकल टर्म में हम उसको डाइसूरिया बोलते हैं। या फिर जब आप अपने पेशाब की जांच करवाते हैं तो उसमें पस सेल्स या फिर ब्लड होता है, खून होता है, तो आपको पाइलोनेफ्राइटिस का दिक्कत हो सकता है। अब जब भी ऐसा होता है तो आपको ये चीज़ ध्यान रखना है कि 80% ऐसा कारण होता है जिसकी वजह से ये चीज़ें होती है। क्या होता है? ई कोलाई बैक्टीरिया की वजह से ऐसा होता है। जो ई कोलाई बैक्टीरिया होती है ना, वो 80% रीज़न होता है बहुत से लोगों में इस कारण का। लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे बैक्टीरिया है, जैसे कि स्टेफाइलोकॉकस या फिर एंटेरोकॉकस या फिर सैप्रोफाइटिकस, ये सारे बैक्टीरिया होते हैं जो कि 20% में आते हैं।